नमस्कार दोस्तों, किरण रसोई में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये सर्दियों का सीज़न अचारी सीज़न होता है। इस समय हम वो सभी अचार बना सकते हैं जो सब्ज़ियाँ हमें गर्मियों में आसानी से नहीं उपलब्ध होती हैं। और आज मैं आपको इसमें बना के दिखाऊँगी गोभी का अचार। ये गोभी का अचार बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले यदि आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर का बटन ज़रूर दबाएँ। मैंने इसके लिए ली है दो किलो गोभी। अब इस गोभी को हमें सबसे पहले इसके डंठल से अलग कर देना है। गोभी आप ऐसा ही साफ़ सुथरा अच्छा लें, इसी समय अच्छा गोभी आ रहा है। इसके सारे मैंने डंठल अलग कर लिए हैं। अब इसको कलियाँ अलग करनी है एक एक, इसीलिए इसे फूल गोभी कहते हैं क्योंकि इसकी फूलों जैसी कलियाँ हमें फटाफट अलग कर लेनी है। मैं चाकू से काट रही हूँ, इनको आप हाथ से भी तोड़ के अलग कर सकते हैं। बड़ी आसानी से इसकी एक एक कली देखिए अलग हो जाती है इस तरह से। और इसके थोड़े बड़े पीस ही रखें क्योंकि इसको धुलने के बाद फिर हल्का सा गर्म पानी में बॉईल किया जाता है, नमक पड़े हुए पानी में, तो ये सॉफ्ट हो जाती है। ये सारी मैंने कलियाँ इसकी अलग कर ली हैं। अब इनको धुलने के बाद चलते हैं रसोई की ओर। Kiran's रसोई में फिर से स्वागत है। आप स्वयं सेफ बनिए हमारे वीडियो देख करके, बहुत आसान है। मैंने इसको बॉईल करने रख दिया है। अब देखिए सिर्फ 10 मिनट बाद मैं आपको ढक्कन खोल के दिखा रही हूँ। ये अच्छे से जैसी गोभी हम अचार के लिए चाहिए वो बन चुकी है, क्योंकि इसको ज़्यादा देर गर्म पानी में ही डालते हैं और बिल्कुल गैस बंद करके 10 मिनट के लिए रखा जाता है। देखने से आपको लग रहा है गोभी का रंग चमकीला हो गया। मैंने इसके लिए बांस की तपेली ली है, इसको इसमें ही निकाल देते हैं आप और किसी चलनी में निकाल सकते हैं। फिर इसको हमें दो दिन कॉटन के कपड़े पर सुखाना रहेगा, हल्की धूप में, नहीं तो आप पंखा चला सकते हैं। हल्का ठंडा होने के बाद इसे सुखाना है। दोस्तों दो दिन हो चुके हैं, मैंने इसे धूप में दो दो घंटे सुखा लिया था। ज़्यादा धूप नहीं निकल रही आजकल, लेकिन आप देख सकते हैं इसका पानी मर चुका है। अब इसके लिए मैंने ये क्वार्टर चम्मच हींग ली है, दो चम्मच मैंने नमक लिया है, दो चम्मच हल्दी ली है, एक चम्मच मेथी और दो चम्मच सौंफ। इसके लिए मैंने राई पीस कर रखी है। ये छोटा सा जार है मिक्सी का, इसे ढक्कन लगा के आप पीस लें, बारीक पिस जाता है।
अब अंदाजे से लगभग चार चम्मच हमें इसमें डालनी है राई, आधा कप ये तेल और घर का बना हुआ सिरका है हमारा, विनेगर कहते हैं जिसे। इसको मैंने गन्ने के रस से स्वयं बना के तैयार किया। मैंने बड़ा सा भगोना लिया है, इसमें ये सारी गोभी पलट लेंगे और इसके ऊपर ये सभी मसाले मिक्स करते हुए डाल देंगे। ये राई लगभग हमें पाँच चम्मच लेनी, क्योंकि गोभी हमारी दो किलो थी। अब इनको मिक्स करते हुए इसके ऊपर अच्छे से डालना है, इससे पूरी गोभी में आराम से भिद जाएगा। तेल बाद में डालेंगे, अगर शुरू में तेल डाल देंगे तो ये सभी गोभी में मसाला अंदर अच्छे से नहीं जाएगा। अब इसको चला लेना है। मैं इसके लिए एक चम्मच लेती हूँ, उसकी सहायता से अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। इस अचार को भी आप रखना चाहें तो दो दिन धूप में रख सकते हैं। अब इसमें तेल डालना है। तेल के बाद अब इसी में मैंने आपको बताया था सिरका डालना है। ये घर का बना हुआ हमारा सिरका है। क्वार्टर कप सिरका लेना, बहुत खट्टा है ये। ये सिरका इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करता है, इससे आपका अचार साल भर यूं ही रखा रहेगा। बड़े स्वाद से आप gobikaachaar का साल भर आनंद लीजिए। बस इसको मिला देना है, दो दिन के लिए ढक देना। मैंने इसमें लाल मिर्च नहीं डाली है क्योंकि लाल मिर्च का मैं कम प्रयोग करती हूँ। आप इसमें लाल मिर्च और डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं केवल इसमें गरम मसाला डालूंगी दो दिन बाद जब इसे चलाऊंगी तब। gobikaachaar देखिए, दो दिन धूप लेने के बाद खिल के कितना सुंदर gobikaachaar दिख रहा है, लगता है अभी सारा खा जाओ। कृपया इस वीडियो को लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और दोस्तों में शेयर भी करें। चैनल हमारा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं, नए वीडियोज़ की खबर मिलती रहेगी।